राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। सनातन मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन खरीदारी करना शुभ माना गया है। इस दिन खरीदारी करने से घर में हमेशा सुख, शांति और समृद्धि आती है और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी बना रहता है। इस दिन खरीदारी करने से साल भर घर में खरीदी गई चीजें शुभ फल देती हैं। मान्यता है कि भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर समुद्र मंथन से इसी दिन प्रकट हुए थे। इस दिन पीतल और चांदी खरीदना चाहिए क्योंकि पीतल भगवान धन्वंतरी की धातु है। पीतल खरीदने से घर में आरोग्य, सौभाग्य और स्वास्थ्य की दृष्टि से शुभता आती है। धनतेरस के दिन चांदी और पीतल खरीदने से भाग्य प्रबल होता है, घर में धन समृद्धि बढ़ती है, खरीदी हुई वस्तुओं में तेरह गुना वृद्धि होती है। धातु से बने बर्तन, सामान और गहने खरीदने के लिए धनतेरस वर्ष का सबसे श्रेष्ठ दिन माना गया है। धनतेरस के दिन दीपावली में पूजन के लिए लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति जरूर लानी चाहिए। मान्यता है कि इस दिन दीपावली की पूजा के लिए गणेश लक्ष्मी जी खरीदने से घर धन धान्य से भरा रहता है और आर्थिक संकट पास भी नहीं आ पाते। धनतेरस के दिन देवताओं के कोषाध्यक्ष कुबेर देव की पूजा का बहुत महत्व है। इस दिन घर में कुबेर देव की तस्वीर को लाकर उसे उत्तर दिशा में लगाएं और यदि कुबेर देव की तस्वीर पहले से ही है तो उसे अच्छी तरह से साफ करके उसके ऊपर नई साफ माला पहनाएं। धनतेरस के दिन घर में कुबेर देव की तस्वीर लगाने, उनकी पूजा करने से घर कारोबार में धन समृद्धि भरी रहती है। धनतेरस के दिन शंख को खरीदना अत्यंत शुभ माना जाता है। धनतेरस पर शंख को घर में लाकर उसे पूजा घर में रखकर उसकी पूजा करें और दीपावली पूजन के समय शंख को अवश्य ही बजाएं। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में नित्य पूजा में शंख को बजाया जाता है उस घर से माँ लक्ष्मी कभी नहीं जाती और उस घर से सभी संकट दूर रहते हैं। माँ लक्ष्मी को कौड़ियाँ अत्यंत प्रिय हैं और जहाँ पर कौड़ियाँ होती हैं वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है। धनतेरस के दिन कौड़ियों को खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन कौड़ियाँ लाकर उन्हें घर के मंदिर में रखें और सायंकाल को माँ लक्ष्मी कुबेर जी के साथ इनकी भी पूजा करें। दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजा के बाद इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपने धन रखने के स्थान यानी कि तिजोरी में रखें।
इस उपाय को करने से घर में धन की कभी भी कमी नहीं रहती। धनिया माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। जिस घर में साबुत धनिया होता है, वहाँ पर माँ लक्ष्मी अवश्य ही निवास करती हैं। धनतेरस के दिन घर पर साबुत धनिया यानी कि धनिए के बीज घर पर जरूर लाने चाहिए और इसे पूजा के बाद अपने घर के आंगन गमले में छिड़क कर उसकी देखभाल करनी चाहिए। कहते हैं, धनिया आपके घर में जितना अच्छा फलेगा, उगेगा, उतनी ही आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी होगी। धनतेरस के दिन घर में नई झाड़ू अवश्य ही लाएं। झाड़ू देवी लक्ष्मी जी का प्रतीक है, जो घर से दरिद्रता अलक्ष्मी को दूर भगाती है। धनतेरस के दिन घर में नई झाड़ू लाने से घर से दरिद्रता, नकारात्मक ऊर्जा दूर चली जाती है और स्वच्छ घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। मान्यता है कि धनतेरस के दिन घर में झाड़ू खरीद कर लाने से घर में धन धान्य की कभी कोई कमी नहीं रहती। धनतेरस के दिन आप माता लक्ष्मी का स्फटिक का श्री यंत्र भी खरीद सकते हैं। इस दिन यह यंत्र खरीदने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में समृद्धि का वास होता है। श्री यंत्र की पूजा दीपावली के दिन लक्ष्मी गणेश जी की पूजा के साथ करें। धनतेरस के दिन सोने या चांदी के सिक्के गणेश जी और लक्ष्मी जी छपे हुए हों, जरूर खरीदने चाहिए। धनतेरस के दिन खरीदे गए सिक्कों की दीपावली के दिन पूजा करनी चाहिए। साथ ही आप सिक्कों के अलावा चांदी के बर्तन भी खरीद सकते हैं। धनतेरस के दिन दुकानदारों को नया बही खाता और तिजोरी खरीदनी चाहिए। दुकानदारों को नई तिजोरी और बही खाते के दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी के पूजन के बाद पूजन कर कर ही प्रयोग करना चाहिए। ध्यान रखें, तिजोरी एल्युमिनियम की ना हो। परिवार के सभी लोगों का स्वास्थ्य सही रहे और समृद्धि बनी रहे, इसके लिए धनतेरस के दिन ग्यारह गोमती चक्र खरीदें। इन गोमती चक्र को आप पीले रंग के कपड़े में बांधकर तिजोरी, अलमारी या फिर ऐसी जगह रखें जहां आप पैसा रखते हैं। इससे माता लक्ष्मी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं और धन का लाभ होता है। धनतेरस के इस शुभ मौके पर मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए ये वस्तुएं जरूर खरीदें। इनसे मां लक्ष्मी और धन के देव कुबेर देव और भगवान धन्वंतरी की कृपा प्राप्त होती है। परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहते हैं और घर में धन की कभी कोई कमी नहीं होती। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.